नमस्कार दोस्तों क्या आपके फ्री फायर में पिंग प्रॉब्लम आ रहा है? यानी दोस्तों कि जो आपका यहाँ पे पिंग है ना फ्री फायर का बहुत ज़्यादा हाई हो जा रहा है, इसकी वजह से आपका जो गेम है लैग कर रहा है। तो दोस्तों अगर आपके साथ ऐसा कोई प्रॉब्लम आ रहा ना तो दोस्तों ये वीडियो केवल आपके लिए है। इस वीडियो को देखने के बाद जो आपका फ्री फायर में पिंग प्रॉब्लम है ना 100% सॉल्व हो जाएगा और दोस्तों बहुत यहाँ पे कम आ जाएगा। यानी कि अगर यहाँ पे आपका 999 तक पहुँच गया है तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद 26, 27 या उससे भी कम हो सकता है। तो दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पे अगर आप इंटरनेट यूजर हैं यानी कि अपने मोबाइल का डेटा यूज करते हैं या फिर वाईफाई का यूज करते हैं ना, तो दोस्तों आप दोनों लोगों के लिए वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो को बीच में कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। उससे पहले आपसे बताना चाहूँगा कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल वाले नोटिफिकेशन पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैं ऐसा VPN लेकर आया हूँ जो बिल्कुल फ्री है। तो क्या है VPN का नाम, सिंपली यहाँ पे आपको आ जाना प्ले स्टोर में जो फ्री में अवेलेबल है। आपको यहाँ पे सिंपली सर्च करना है iTop VPN। अब जैसे iTop VPN search करेंगे ना तो दोस्तों यहाँ पे जो iTop app आया है 13 MB का ये ऐप है। सिंपली आपको इसे इंस्टॉल कर लेना होगा। अब इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको ओपन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेना होगा। दोस्तों बता दूं ये जो ऐप है बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको एक रुपये भी पेड नहीं करना है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ऐप है और काफ़ी हद तक आपका पिंग प्रॉब्लम जो है ना सॉल्व हो सकता है, आपका पिंग बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिड्यूस हो जाएगा। तो दोस्तों आपको करना कुछ नहीं है, सिंपली आपको iTop VPN app को ओपन कर लेना है। अब जैसे इस ऐप को ओपन करेंगे ना तो दोस्तों जो ऐप है थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो दोस्तों ऊपर आपको कॉर्नर पे कट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करके इसे कट कर देना है। अब जैसे कट कर देते हैं हम तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। अब आपको करना कुछ नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपके जो सर्वर है उसको चेक करता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको वेट कर लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जब तक कि यहाँ पे लोडिंग ले रहा है तब तक मैं आपको हल्का फुल्का कुछ बारे में इसके बता देता हूँ। दोस्तों बता दूँ ये जो ऐप है ना आप किसी भी कंट्री का सर्वर इसमें बना सकते हैं, यानी कि किसी भी सर्वर को आप यूज कर सकते हैं इस ऐप के माध्यम से। और कैसे करना है ये तो मैं बताऊँगा ही। तो यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे ये जो ऐप है लोडिंग ले रहा है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा ऐप है लोडिंग ले लिया है। अब कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे दोस्तों ऊपर 3 लाइनिंग दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है फ्री अकाउंट का, इस पर आपको क्लिक करना होगा। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा साइन अप का, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको अपना यहाँ पे ईमेल आईडी देना होगा। तो चलिए मैं अपना ईमेल आईडी यहाँ पे दे देता हूँ और आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे दे दीजिएगा, ठीक।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने मर्जी से कोई एक पासवर्ड बना लेना होगा। तो चलिए मैं अपना ईमेल आईडी और यहाँ पे कोई पासवर्ड बना के उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको बताता हूँ।
आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे ना तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों सक्सीड दिखा देगा, सिंपली आपको ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली बैक आना है।
और बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको करना कुछ नहीं है। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों सिंपली एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा फॉर गेमिंग। यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे होंगे तीसरे नंबर पे है नीचे, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं कि जितनी भी गेम्स होती हैं ना सभी आ जाएंगी। तो दोस्तों मैं यहाँ पे फ्री फायर के पिंग को यहाँ पे लो करने के लिए बता रहा हूँ। तो दोस्तों सिंपली यहाँ पे फ्री फायर है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब इस पर जैसे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे कंट्री आ जाएंगी। लेकिन दोस्तों आपको करना क्या है, जो फ्री फायर यूएस है ना इस पर इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब इसको जैसे सेलेक्ट कर लेंगे ना तो यहाँ पे दोस्तों कनेक्ट होने लगेगा ऑटोमेटिक। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग ले रहा है, तो आपको भी यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना चलिए मैं बताता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जो मेरा VPN है कनेक्ट हो चुका है। सिंपली अगर यहाँ पे कोई ऐड आएगा ना तो कट वाले ऑप्शन पे ऊपर जो मिला है इस पर आपको क्लिक करके इसे कट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो आईटॉप VPN है ना यहाँ पे रनिंग कर रहा है। और दोस्तों देख पा रहे होंगे जो मेरा इंटरनेट स्पीड है ना बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और दोस्तों बता दूं, अगर आप फ्री फायर को यूज करते हैं यानी फ्री फायर को आप खेलेंगे ना तो दोस्तों जो फ्री फायर गेम है थोड़ा सा भी लैग नहीं करेगी। और दोस्तों आपका जो पिंग है ना बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिड्यूस हो गया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो में कहीं कोई प्रॉब्लम आया तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा।